हाजी तो फ्रेंट्स कैसे हैं आप? मैं हूँ आपका होस्ट और दौस गगंदीप आपके अपने फेवरिट चैनल जी डी टेकली से तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम क्या करते हैं अपने वीडियो के टॉपिक को जानते हैं और फिर जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू तो देखा दोस्तों कितनी असानी से MS Paint में हमने ये multiple photos different different वो बना ली हैं आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये MS Paint में कैसे किया तो जल्दी से करते हैं वीडियो को rewind और देखते हैं क्या है सारा process दोस्तों mostly करोना के चलते ना भारत में सबी states में lockdown चल रहा है और जो steady है वो online ही हो रही है सो हमने सोचा क्यों न बच्चों के लिए एक ऐसी वीडियो बनाईजे जिसमें उनको कुछ नया सीखने को मिले सो देखिए दोस्तों आप अपनी स्क्रीम के उपर देख सकते हैं मैंने एक application open की है computer में software open किया हुआ है Adobe Photoshop आप सभी जानते होंगे कि Photoshop एक professional software है जिसमें हम अगर passport size multiple photos बनाना चाहें तो बड़ी असानी से बना सकते हैं आपने देखा भी होगा जब आप passport size photos के लिए किसी photographer के पास जाते हैं तो वो भी Adobe Photoshop software का ही इस्तेमाल करता है लेकिन दोस्तों अगर माल लीजिए आपके पास Photoshop software जो है वो ना हो फिर भी आप क्या करना चाहते हैं professionally passport size multiple photos बनाना चाहते हैं तो क्या आप किसी और software में से कर सकते हैं जी हां दोस्तों बिल्कुल कर सकते हैं वो software है बिल्कुल basic software MS Paint जी हां दोस्तों सही सुना आपने MS Paint में ये सारा process जो है वो किया जा सकता है तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा किस तरह से आप बड़ी असानी से घर बैठे ही multiple passport size photos घर में ही त्यार कर सकते हैं basic software MS Paint में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा वीडियो तो देखिए दोस्तों मैंने MS Paint को open किया हुआ है आपको सबसे पहले क्या करना है फाइल पे जाके open पे आ जाना है जिस location पे आपकी photo होगी देखिए मैंने desktop पे जो photos हैं वो save की हुए है तो उस location से सबसे पहले आपको एक photo को insert कर लेना है देखिए इस तरह से photo insert करने के बाद अगर आप थोड़ा सा size इसका छोटा करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है resize पे आने के बाद आप इसे जितना चोटा करना चाहे उतना कर सकते हैं मैं चाहता हूँ 50% जो है वो picture छोटी हो जाए देखिए ठीक है 50% छोटी होने के बाद अब आपको करना क्या है देखिए नीचे जो point आपको मिल रहा है उससे page को drag कर लेना है drag करने के बाद आपके सामने देखिए पूरा page बनके आ गया जिस पे आप क्या कर सकते हैं multiple photos लगा सकते हैं लेकिन दोस्तो multiple photos लगाने के लिए मैंने already वीडियो बनाई हुई है लेकिन आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप multiple photos बनाना तो चाहते हैं लेकिन अलग-अलग photo को फिर आप उस process को कैसे MS Paint में कर सकते हैं तो देखिए मैं के करता हूँ नई sheet लेता हूँ फिर से नई sheet लेने के बाद सबसे पहले मैं एक पहली photo को add कर लेता हूँ देखिए मैंने पहली photo मान लीजिए add कर ली ठीक है photo add करने के बाद थोड़ा सा photo को कर लेते हैं पहले छोटा देखी जी उसके बाद मुझे क्या करना है photo को पहले select करना है control A या फिर select पे आके select all ठीक है जी उसके बाद control C copy या फिर menu बार से copy करने के बाद फिर से point को drag करके आपको page को increase कर लेना है और फिर paste की option जो आपको दिखाई दे रही है या आप control V कर सकते हैं या फिर paste की option से आपको pictures को पेश्ट करना है और फोटो को ड्रैग करते जाना है देखिए फिर से पेश्ट करता हूँ फिर से ड्रैग करता हूँ फिर से पेश्ट फिर से ड्रैग देखिए आप जितनी भी फोटो मनाना चाहे बड़ी असानी से बना सकते हैं अब माल लीजिए जो मेरी दूसरी फोटो थी अब मैं उसे भी इसमें इंसर्ट करना चाहता हूँ तो फिर क्या करेंगे दोस्तो यहीं पर जो हमारे बहुत सारे लोग होंगे न वियूर्स होंगे जो MS Paint के बारे में थोड़ा बहुत जानते भी होंगे यहीं पर गलती करते हैं वो क्या करते हैं फाइल पे आके ओपन करने की कोशिश करते हैं दोस्तो अब आपको क्या करना है आपको फिर ओपन नहीं करना अब आपको पेस्ट पे आना है जैसे आप पेस्ट पे क्लिक करेंगे देखिए drop down list पे तो drop down list में आपको दो options मिलेंगी paste paste from तो फिर आपको क्या करना होगा paste from पे आके देखिए आपके सामने एक dialogue box खुल जाएगा उस dialogue box में से आपको फिर से location चुननी है location में से अपनी जो दूसरी photo है ना उसे open कर लेना है देखिए ये photo आ चुकी है आपको बाहर कहीं भी click नी करना ठीक है सबसे पहले के करना है resize पे आके इस photo को भी आप जितना चाहे छोटा कर सकते है देखिए मैं 50% करता हूँ देखिए दोस्तों तो क्या हुआ almost photo ब्राबर आ चुकी है अब आपको selection में ही क्या करना है फिर से copy करना है copy करने के बाद paste control V की साहता से या फिर menu बार में से paste की साहता से मैं paste करता हूँ देखिए दोस्तों दूसरी photo आ गई फिर से paste करता हूँ तीसरी photo आ गई paste और फिर से paste देखा दोस्तों कितनी असानी से आज हमने paint में ये जान लिया कि किस तरह से आप MS Paint में ही Photoshop वाला काम कर सकते हैं और अगर आप चाहें multiple passport size different photo भी बना सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा प्लीस कमेंट के जरिए जरूर बताईएगा हाँ जी तो फ्रेंट्स वीडियो आपको कैसा लगा प्लीस यार हमें कमेंट के जरिए जरूर बताईएगा अगर आपको ये वीडियो हमरे अपसंद आया हो तो आपको पताईए क्या करना है आपको इस वीडियो को लाइक और शेयर जुरूर करना है और हमारी चैनल जीडी टेकी को भी सब्सक्राइब जुरूर करना है So friends विदा देते हैं आपसे इसी बादे के साथ के जल्द हाजिर होंगे ऐसी ही इन्फरमेटिक वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई